Welcome to theprayagrajinstitute। इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे यूपी स्पेशल से संबंधित अति महत्वपूर्ण प्रश्नों के बारे में, जो कि UPPSC, UPSSSC, UP TET और यूपी से संबंधित अन्य जो महत्वपूर्ण एग्जाम हैं उनके लिए ये क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो पहला क्वेश्चन ये है कि केंद्रीय असेंबली पर बम फेंकने वाला व्यक्ति कौन थे? तो इसमें नाम आता है भगत सिंह का। तो भगत सिंह के साथ जो दूसरे व्यक्ति थे, व्यक्ति थे वो थे बटुकेश्वर दत्त। तो 8 अप्रैल उन्नीस सौ उनतीस को क्रांतिकारियों में भगत सिंह और बटुकेश्वर दत्त ने एक सेफ्टी बिल के अगेंस्ट में इन्होंने दिल्ली के केंद्रीय विधानसभा में दो बम फेंके थे। कितने? दो बम फेंके थे इन्होंने। नेक्स्ट, अवध किसान सभा। अवध किसान सभा के आयोजक कौन थे? तो अवध किसान सभा के आयोजक थे बाबा रामचंद्र। तो अवध किसान सभा की स्थापना उन्नीस सौ बीस में, 1920 में बाबा रामचंद्र द्वारा की गई। वह एक ट्रेड यूनियनिस्ट थे और जिन्होंने अवध के किसानों को इकट्ठा किया और पहले जमींदार विरोधी प्रदर्शन का नेतृत्व किया। नेक्स्ट क्वेश्चन, मंगल पांडे उत्तर प्रदेश के किस स्थान से संबंधित हैं? तो मंगल पांडे का संबंध था उत्तर प्रदेश के बलिया जिला से। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन यह है कि राम प्रसाद बिस्मिल को किस जेल में फांसी दी गई थी? तो राम प्रसाद बिस्मिल जी को गोरखपुर के जेल में फांसी दी गई थी। ठीक है, तो राम प्रसाद बिस्मिल जी को गोरखपुर के जेल में फांसी दी गई थी और उन पर 1918 के मैनपुरी षड्यंत्र और 1925 के काकोरी षड्यंत्र का आरोप लगाया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, उत्तर प्रदेश में गो सेवा आयोग की स्थापना किस वर्ष की गई थी? तो उत्तर प्रदेश में गो सेवा, गो सेवा आयोग जो है 1999 में बना था। नेक्स्ट, गोवध निवारण अधिनियम, गोवध निवारण अधिनियम किस वर्ष लागू हुआ? तो ये लागू हुआ था 1955 में। कब? 1955 में। थोड़ी सी जानकारी लेते हैं इसके बारे में। उत्तर प्रदेश गोवध निवारण अधिनियम 1955 का है। उन्नीस सौ उन्यासी, 1979 और 2002 में इसमें अमेंडमेंट होता है, संशोधन होता है। ठीक है, और इस संशोधन के तहत गाय, जिसमें बछिया या बछड़ा, बैल या बैल का वध पूरी तरह से प्रतिबंधित है। गोमांस की बिक्री या हस्तांतरण पर भी प्रतिबंध है। अगला प्रश्न, उत्तर प्रदेश में मत्स्य विभाग की स्थापना कब होती है? तो ये होता है उन्नीस सौ छियासठ में। तो उत्तर प्रदेश मत्स्य विभाग की स्थापना 1966 में की जाती है। अगला प्रश्न, बखीरा पक्षी अभयारण्य स्थित है। तो बखीरा, अ, पक्षी अभयारण्य जो है वो संत कबीर नगर में है। कहाँ पे? संत कबीर नगर में। और इसकी स्थापना की जाती है 1980 में, इसको स्टेबलाइज किया जाता है 1980 में।
अब अगला क्वेश्चन, डॉक्टर भीमराव अंबेडकर पक्षी अभयारण्य स्थित है, तो ये अभयारण्य आपको मिलेगा प्रतापगढ़ में, ऑप्शन नंबर ए इसका सही उत्तर। अगला प्रश्न, उत्तर प्रदेश में प्रथम पक्षी अभयारण्य कौन सा है? तो उत्तर प्रदेश के प्रथम पक्षी अभयारण्य का नाम है नवाबगंज पक्षी अभयारण्य। अगला क्वेश्चन, कछुआ पुनर्वास योजना उन्नीस सौ सत्तासी में निम्न में से किस योजना के तहत लागू की गई थी? तो ये, ये था गंगा एक्शन प्लान के तहत। तो जी ए पी के तहत जो है कछुआ पुनर्वास योजना 1987 में प्रारंभ की गई थी। अगला प्रश्न ये है कि कछुआ वन जीव अभयारण्य कहाँ स्थित है? तो ये है वाराणसी में, ऑप्शन नंबर ए। अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किस वर्ष में उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा पी आई सी यू पी की स्थापना की गई थी? तो यह वर्ष था 1972 में, 1972 में उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा पी आई सी यू पी के स्थापना की गई थी, जिसको पिकअप भी बोलते हैं। नेक्स्ट, उत्तर प्रदेश निर्यात निगम की स्थापना कब हुई थी? तो उत्तर प्रदेश निर्यात निगम की स्थापना हुई थी 20 जनवरी उन्नीस सौ छियासठ को, 1966 को। अगला क्वेश्चन, अगले क्वेश्चन में यह है कि सूची एक दी गई है जिसमें उद्योग और कारखाने हैं, सूची दो जो है वो जगह दिया गया है, आपको मैच मैच करना है, ठीक है। तो यहाँ पे जो तेल सुधा कारखाना है वो मथुरा में, ठीक, एनटीपीसी सोनभद्र में मिलेगा, to scooters India limited, scooters India limited जो है वो लखनऊ में है, और आयुध उपकरण निर्माण ली जो है वो हजरत, कहाँ है, हजरतपुर में। तो इस प्रकार जो सही सुमेलित आंसर है वो है ऑप्शन नंबर ए। नेक्स्ट, यहाँ पे भी सूची एक में पारंपरिक कार्य दिए गए हैं, सूची दो में संबंधित स्थान दिया गया है, ठीक है। तो इसको मैच करते हैं हम लोग। देखिए, लकड़ी की नक्काशी, लकड़ी की नक्काशी के लिए सहारनपुर जाना जाता है, तो ए का हो गया फोर। धातु पीतल के बर्तन जो है मुरादाबाद में बनते हैं, चूड़ियां जो है वो फिरोजाबाद में, और चमड़े के जूते जो है कानपुर में। इस हिसाब से जो सही उत्तर है वो है ऑप्शन नंबर डी। अगला क्वेश्चन, कितने महाजनपदों का संबंध उत्तर प्रदेश से है? तो ये जनपदों की संख्या है आठ। अगला प्रश्न, उत्तर प्रदेश, उत्तर प्रदेश के निम्नलिखित केंद्रों में से कौन सा सिंधु घाटी सभ्यता से संबंधित है? तो सिंधु घाटी सभ्यता से संबंधित है आलमगीरपुर तीसरा और हुलास चौथा। तो इसका ऑप्शन नंबर डी सही उत्तर है। तीन और चार जो है वो, आ, उत्तर प्रदेश में सिंधु घाटी सभ्यता से संबंधित स्थल हैं, आलमगीरपुर और हुलास। अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित निम्नलिखित सूचियों को मिलान कीजिए। एक तरफ महाजनपद के नाम दिए गए हैं और दूसरी तरफ उनकी राजधानी पूछा गया है। तो 16 महाजनपद हुआ करते थे और उनकी राजधानी, ठीक है, आपको याद रखना चाहिए। तो यहाँ पे पहला है वत्स, बी है सुरसेन, सी है चेदी और डी है मल। तो देखिए वत्स की जो कैपिटल, वत्स जो है वो है कौशाम्बी, सूरसेन, सूरसेन जो है मथुरा, चेदी, चेदी जो है शक्तिमती और मल जो है वो है पावा। तो इस हिसाब से जो सही उत्तर है option number B. Next question, Bharat Sevak Samaj ने हिंडन नदी के तट पर किस स्थल की खोज की थी? तो भारत सेवक समाज द्वारा हिंडन नदी पर आलमगीरपुर की खोज की गई थी। ठीक है, आलमगीरपुर, ऑप्शन नंबर ए इसका सही उत्तर है। नेक्स्ट, अशोक के टोकरा और मेरठ के स्तंभ शिलालेख को दिल्ली कौन ले गया? तो ये था Firoz Shah Tughlaq, option number B इसका सही उत्तर है। नेक्स्ट, महाजनपद, महाजनपद किस जैन साहित्य में निहित है? तो महाजनपद मिलेगा भगवती सूत्र में, ये जैन साहित्य है, तो महाजनपदों का उल्लेख भगवती सूत्र में मिलता है। अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से किस स्थान पर अशोक तीर्थ यात्रा के लिए नहीं गया था? तो यह जगह था Ayodhya Haridwar, option number A. Next question, निम्नलिखित में से किस बौद्ध साहित्य में महाजनपदों का उल्लेख मिलता है? तो ये है अंगुत्तर निकाय, अंगुत्तर निकाय बौद्ध साहित्य जिसमें 16 महाजनपदों का उल्लेख मिलता है। नेक्स्ट, कुशीनारा या कुशीनगर की राजधानी क्या थी? आपसे पूछा जा रहा है कुशीनगर या कुशीनारा की राजधानी, तो ये इसकी राजधानी राजधानी थी मल्ल। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सा पवित्र बौद्ध स्थान निरंजना नदी पर स्थित है? तो निरंजना नदी पर स्थित है बोध गया। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से किस स्थान पर लाल मिट्टी प्रचुर मात्रा में मिलती है? तो लाल मिट्टी मिलती है मिर्जापुर और Jhansi, option number D. Next question, Farrukhabad, Sultanpur, Hardoi, Kanpur, Unnao किस जलवायु प्रदेश में आती हैं? फिर से ध्यान रखिए, फर्रुखाबाद उत्तर प्रदेश, फर्रुखाबाद, सुल्तानपुर, हरदोई, कानपुर, उन्नाव किस जलवायु प्रदेश में आते हैं? तो ये आते हैं मध्य मैदान के अंतर्गत, option number A. Next, Bhabar belt के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा गलत है? ठीक, तो इसका ऑप्शन नंबर सी देखिए, भाबर लगभग 816 किलोमीटर चौड़ा विंध्य प्रणाली के साथ चल रहा है। जी नहीं, विंध्य प्रणाली के साथ नहीं चल रहा है, ये हिमालय के <clears throat> तलहटी के साथ चल रहा है और इसकी जो एक्सटेंशन है पश्चिम से पूर्व की तरफ है। ऑप्शन नंबर सी इसका जो है उत्तर होगा। नेक्स्ट, वर्षा ऋतु में, वर्षा ऋतु में उत्तर प्रदेश का कौन सा भाग तुलनात्मक रूप से अधिक गर्म रहता है? तो ये है पश्चिमी भाग, ऑप्शन नंबर बी। ये वीडियो आपको कैसा लगा, जैसा भी लगा हो कमेंट बॉक्स में अपने सुझाव जरूर दें। तब तक के लिए थैंक यू, धन्यवाद।